दोस्तों, अगर आप भी इस तरह से अपने instagram ki profile को lock करना चाहते हैं तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram ki profile को इस तरह से lock kaise कर सकते हैं। और जब आप अपने instagram ki profile को lock करोगे तो आप उसमें जो भी पोस्ट या फिर रील अपलोड करोगे तो वो सिर्फ वही लोग देख सकते हैं जिस जिसको आपने फॉलो किया है या फिर आपको जिस जिसने फॉलो किया है। बाकी कोई भी अदर पर्सन आपकी रील्स और पोस्ट को नहीं देख सकता है। जब वो आपकी प्रोफाइल में विजिट करेगा तो उसे यहाँ पर इस तरह से एक ऑप्शन दिखाई देगा, this profile is lock. और जब वो यहाँ से आपकी पोस्ट में जाएगा तो आपकी जो पोस्ट है वो ओपन नहीं होगी। और इसके साथ ही ना तो वो आपकी फॉलोवर लिस्ट देख सकता है और ना ही आपकी फॉलोइंग लिस्ट देख सकता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि आप अपने instagram ki profile को lock kaise कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने instagram अकाउंट में जाना है और instagram अकाउंट में जाने के बाद यहाँ पर आपको अपने instagram ki profile दिखाई देगी, आपको इसमें जाना है। और इसमें जाने के बाद यहाँ पर आपको थ्री लाइन दिखाई देगी, आपको थ्री लाइन में जाना है। थ्री लाइन में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा अकाउंट प्राइवेसी। आपको अकाउंट प्राइवेसी में जाना है और अकाउंट प्राइवेसी में जाने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ से इसको ऑफ कर देना है। और इसको ऑफ करने के बाद आपके जो instagram ki profile है वो lock हो जाएगी। और मान लो अगर इसको ऑफ करते समय आपके सामने इस तरह का नोटिफिकेशन शो होता है तो इसमें यह बताया गया है कि आपका जो अकाउंट है वो पब्लिक अकाउंट है, मतलब आपने प्रोफेशनल अकाउंट बनाया हुआ है और प्रोफेशनल अकाउंट कभी भी lock नहीं होता है। तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने instagram अकाउंट को पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट कर लेना है। उसके बाद ही आप अपने instagram ki profile को lock कर सकते हैं। तो अपने instagram अकाउंट को पर्सनल अकाउंट में कैसे कन्वर्ट करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको यहाँ से फिर से थ्री लाइन में जाना है और थ्री लाइन में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा क्रिएटर टूल्स एंड कंट्रोल, आपको इसमें जाना है। और इसके बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, तो आपको फिर से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा स्विच अकाउंट टाइप, आपको इसमें जाना है। और इसमें जाने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, स्विच टू बिजनेस अकाउंट और स्विच टू पर्सनल अकाउंट। तो आपको स्विच टू पर्सनल अकाउंट पे क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से स्विच टू पर्सनल अकाउंट पे क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो instagram अकाउंट है वो पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट हो जाएगा और उसके बाद आप अपने instagram ki profile को lock कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि मेरा जो instagram अकाउंट है वो पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट हुआ या नहीं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो instagram अकाउंट है वो पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट हो चुका है और यहाँ से प्रोफेशनल डैशबोर्ड वाला ऑप्शन रिमूव हो चुका है। तो जब आप अपने instagram अकाउंट को पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट करोगे तो यहाँ से प्रोफेशनल डैशबोर्ड वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ से हट जाएगा और अब आप अपने instagram ki profile को lock कर सकते हैं। तो instagram ki profile को lock करने के लिए आपको क्या करना है, आपको फिर से थ्री लाइन में जाना है और थ्री लाइन में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा अकाउंट प्राइवेसी, आपको अकाउंट प्राइवेसी में जाना है और अकाउंट प्राइवेसी में जाने के बाद आपको यहाँ से इसको ऑफ कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ से इसको ऑफ कर देता हूँ।
और इसके बाद आपको स्विच टू पब्लिक पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको इतना काम करना है और इतना काम करने के बाद आपके जो instagram ki profile है वो लॉक हो जाएगी। और उसके बाद जब आप इंस्टाग्राम पर कोई भी पोस्ट अपलोड करोगे तो वो सिर्फ वही लोग देख सकते हैं जिस जिसको आपने फॉलो किया है या आपको जिस जिसने फॉलो किया है। बाकी कोई भी पर्सन ना तो आपकी पोस्ट देख सकता है, ना ही आपकी फॉलोअर लिस्ट देख सकता है और ना ही आपकी फॉलोइंग लिस्ट देख सकता है।